Very good morning friends, और आज हम बात करने वाले हैं द niper bill amendment, जो कि अभी अभी आपका, अ, दिसंबर 2021 में हुआ है। और इसके अकॉर्डिंग जो नाइपर्स हैं हमारे, अ, सात नाइपर्स हैं, उनको जो है और ज़्यादा पावर्स दी गई हैं। हालांकि, अ, पहले भी जो niper Mohali है उसके पास पहले ही नेशनल इम्पोर्टेंस का जो स्टेटस है वो था, लेकिन बाकी जो छः niper हैं उनको अब इंक्लूड किया गया है और उसके साथ साथ चेंजेस किए गए। तो अब हम इस बिल को देखने वाले हैं कि इसमें क्या अमेंडमेंट किया गया है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि ये बिल लाने की जो है गवर्नमेंट को नीड क्यों हुई। तो सबसे पहले हम देखें तो ये, अ, डेट्स है कि सबसे पहले ये बिल इंट्रोड्यूस किया गया था 15 मार्च, अ, 2021 को, फिर स्टैंडिंग कमेटी के पास गया, अ, 4 अगस्त 2021 को, और फिर लोकसभा में जो है इसको अब इस पे जो है वो डिबेट हुआ 6 दिसंबर 2021 को, और ये जो बिल है ये आपका पास हो गया। अब ये जो है ये अमेंडमेंट है आपका national institute of pharma pharmaceutical education and research act 1998 में जो है इसको अमेंडमेंट किया गया, यानी संशोधन किया गया है, हिंदी में हम बोलते हैं। तो पहले जो ये 1998 वाला बिल था इसमें जो आपका नेशनल इम्पोर्टेंस जो है सिर्फ niper Mohali के पास थी, तो इसको जो है अब ये अमेंडमेंट इसमें किया गया है, तो इसके रीजंस है उसको हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम नेशनल इम्पोर्टेंस को समझ लेते हैं कि नेशनल इम्पोर्टेंस क्या होता है कि कोई भी जो ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है, जैसे आपका नाइपर्स हैं डिफरेंट, तो वो इस एक्ट के अंडर आते हैं और उनके पास पावर होती है कि कोई वो डिग्री वहाँ पर स्टार्ट करा सकते हैं, कोई डिप्लोमा कोर्सेज स्टार्ट करा सकते हैं, पीएचडी स्टार्ट हो सकता है या पोस्ट डॉक्टरल स्टार्ट हो सकता है। जैसे कि niper में अभी आपका ग्रेजुएशन नहीं होता है लेकिन वो स्टार्ट हो सकता है। इसके साथ साथ जो है आपके डिफरेंट पीजी डिप्लोमाज होते हैं, चाहे वो क्लिनिकल ट्रायल में लें या कोई क्वालिटी कंट्रोल क्वालिटी अश्योरेंस में लें। अभी तक आप मोस्टली जो है, हालांकि डिप्लोमास हैं लेकिन इनको, अ, बहुत कम है या बहुत कम niper में जो है डिप्लोमाज होते हैं या सर्टिफिकेट कोर्सेज होते हैं, तो उसका बहुत कम है। नेक्स्ट इज़ द नेक्स्ट, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जो फंडिंग है अब सीधा सेंट्रल गवर्नमेंट से आएगी, और पहले जो है सिर्फ ये जो फंडिंग है ये आ रही थी niper Mohali को, इसलिए प्लेसमेंट्स भी वहाँ पर ज़्यादा थी, प्रोजेक्ट्स भी ज़्यादा थे। लेकिन अब जो है ये जितने भी नाइपर्स हैं सबको इंक्लूड किया जाएगा, सबके पास अपनी अपनी फंडिंग आएगी, और वहाँ पर हो सकता है ग्रेजुएशन के लिए जो आपका बी फॉर्म का डिग्री है वो भी स्टार्ट हो जाए, और आपका एमएससी से रिलेटेड कोई अगर कोई PHARMA से रिलेटेड कोर्स है एमएससी वाला तो वो भी स्टार्ट हो सकता है। तो की पॉइंट्स थे इस बिल का। सबसे पहला, जैसे मैं बता चुका हूँ कि जो आपके niper ahmadabad, हाजीपुर जो आपका बिहार में है, हैदराबाद, कोलकाता, गुवाहाटी एंड रायबरेली, कि इनमें जो है अब इनको नेशनल इंपॉर्टेंस दिया गया है, तो इनके पास अब प्रॉपर फंडिंग आएंगी, वेरियस डिग्री स्टार्टेड होंगी। और इन सब का जो है मेन जो इस बिल को लाने का, अ, जो गवर्नमेंट ने, अ, एक पूरा सोचा समझा है कि कोविड जब आया तो उस दौरान गवर्नमेंट को पता लगा कि हमारे पास जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हमारे पास बहुत है, हम सस्ता, सबसे सस्ती मेडिसिन बनाते हैं पूरे वर्ल्ड में, लेकिन हमारे पास एपीआई नहीं है। एपीआई हमें बाहर से कंज्यूम करना पड़ रहा है। तो ये जो मेन था, और एपीआई का बनाना उसको और उसकी कॉस्ट को रिड्यूस करना एक वो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट था। और इसके साथ साथ पेटेंट्स जो हैं वो फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स में बहुत कम है, उन पेटेंट्स का नंबर बढ़ाने के लिए रिसर्च का स्टैंडर्ड बना बढ़ाना वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो इसलिए ये जो है बिल लाने की नेसेसिटी जो है गवर्नमेंट को महसूस हुई। इसके साथ साथ आपने थोड़े टाइम पहले देखा होगा कि niper में जो है मेडिकल डिवाइसेस का जो है पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स जो है वो स्टार्ट हुआ है, यानी पीजी जो है। अब वो मेडिकल डिवाइस का कोर्स स्टार्ट करने के पीछे रीज़न क्या था, क्योंकि इंडिया में जो सेवेंटी, जैसे कोविड में आपका इंफ्रारेड थर्मामीटर यूज़ हुआ, ऑक्सीमीटर यूज़ हुआ, कुछ भी आपका मेडिकल डिवाइस यूज़ हुआ, तो वो सेवेंटी फाइव परसेंट पहले हम बाहर से जो है किसी दूसरे देश से मंगवाते थे, इंपोर्ट करते थे। तो ये जो है सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ें हैं वो गवर्नमेंट अब इंडिया में स्टार्ट करने जा रही है, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं एक तो उनको एम्प्लॉयमेंट अच्छा मिलेगा, और एपीआई अगर इंडिया में बनेंगे तो ड्रग की मेडि जो कॉस्ट है वो और रिड्यूस की जा सकती है। हालांकि हम सबसे सस्ता बना रहे हैं अभी, लेकिन जो एपीआई के लिए हम अभी तक मोस्टली देखा जाए तो चाइना पे डिपेंडेंट है। जैसे आप कई बार न्यूज़ में पढ़ते हैं कि पैरासीटामोल के प्राइस बढ़ जाते हैं, एपीआई बढ़ गया, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वहाँ से एपीआई से कनेक्टेड हैं, that is active pharmaceutical ingredient. तो अब एक तो जो है नेशनल इंपॉर्टेंस दिया है, क्योंकि बिल तो सबको पता है क्या है क्या क्या हुआ है, लेकिन उसके पीछे का बैकग्राउंड समझना बहुत ज़रूरी है, ताकि कोई एडमिशन ले रहा है तो उसको समझ में आए कि उसका आगे क्या जो है रिलेवेंस हो सकता है। तो सबसे पहले कोर्स ड्यूरेशन, एडमिशन स्टैंडर्ड्स किस तरीके से करना है वो अब उनको पावर दे दी गई है। तो एक काउंसिल भी बनाया गया और काउंसिल में आप देखेंगे बहुत सारे लोग इंक्लूड हैं जो ये काउंसिल बनाई है। इसमें आपके मेंबर ऑफ Parliament भी इंक्लूड है, सीएसआर के एक्स मेंबर्स भी इंक्लूड है, हेड भी इंक्लूड्स हैं डिफरेंट डिफरेंट। और niper को जो है आईआईटीज़ की तरह बनाने की कोशिश की जा रही है कि जैसे आईआईटीज़ का जितना एक पैशन है उतना ही जो है आपका नाइपर्स का हो Pharma में। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट ये फंक्शंस जो है ये परफॉर्म करेगी काउंसिल, बजट बनाएगी, इसमें बहुत लोग इंक्लूड हैं और सबका अपना अलग अलग जो है वो रोल है। नेक्स्ट ये मैं बता चुका हूँ कि आई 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 टीज़ पे है और research could bring to the more patents, क्योंकि यहाँ पर Pharma पेटेंट्स तो आते हैं लेकिन Pharma में जो है वो पेटेंट्स कम है, इसलिए जो है गवर्नमेंट को ज़्यादा दिक्कत होता है, ज़्यादा खर्च करना पड़ता है। और कुछ जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डिबेट के सेशन डाले हैं जो Parliament में है, वो वहाँ के ही लिंक हैं, तो आप उनको देखना चाहिए, आपको समझ में आएगा। हालांकि एक क्वेश्चन बहुत अच्छा पूछा गया था उस डिबेट में जब मैंने देखा था कि नेशनल इम्पोर्टेंस तो मिला है सबको, लेकिन नेशनल इम्पोर्टेंस मिलने के लिए जो पैरामीटर है वो क्लियरली डिस्क्राइब नहीं है कि नेशनल इम्पोर्टेंस किसी इंस्टीट्यूट को मिलना चाहिए तो उसके लिए क्या पैरामीटर्स हैं। तो ये क्वेश्चन जो है वो बहुत सही पूछा गया था डिस्कशन में। I hope you see the, uh, all the debate sessions that I, uh, giving the link in the description. So thank you so much and all the best.